How to fix Zoom meeting alert problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों जैसे कि आप मेरे स्क्रीन पर एक एरर देख सकते हैं, यहाँ पर दोस्तों जूम मीटिंग ऐप का दोस्तों यहाँ पर एक इस तरह का एरर आ रहा है मेरे स्क्रीन पर, ठीक है। तो दोस्तों यदि आपको भी इस तरह का एरर आ जाते हैं मीटिंग अलर्ट, ठीक है, तो आपको क्यों आता है और दोस्तों ये जो प्रॉब्लम है आपको कैसे फिक्स करना है, आज की इस वीडियो पर दोस्तों मैं आपको इसके रिगार्डिंग पर सॉल्यूशन बताऊंगा। तो यहाँ पर दोस्तों सिंपल सा सॉल्यूशन है, यदि आपको भी जाना है प्रॉब्लम को फिक्स करना है तो उसके लिए दोस्तों आपको जो है यहाँ पर वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरा देखना होगा, ताकि दोस्तों आपको अच्छे से जो है वीडियो यहाँ पर समझ में आ जाए और साथ ही साथ दोस्तों आपका प्रॉब्लम भी फिक्स हो जाए, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर वीडियो शुरू करने से पहले यदि आपने हमारा चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ bell icon को भी क्लिक कर दीजिएगा। और यदि आप ऑनलाइन से पैसा कमाना चाहते हैं तो आप हमारा वीडियो डिस्क्रिप्शन पर लिंक चेकआउट कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए दोस्तों हम यहाँ पर जो है वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले तो आपको क्या करना होगा, ठीक है, यदि आपको इस तरह का प्रॉब्लम आ जाते हैं तो आप दोस्तों यहाँ पर एक ऑप्शन देख सकते हैं एन अदर मीटिंग, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों इसका जो मतलब है, आप ऑलरेडी एक मीटिंग पर कनेक्टेड है, ठीक है, तो उसके वजह से दोस्तों ये प्रॉब्लम आपको आ जाते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों ये प्रॉब्लम आपको तब आता है जब आपका इंटरनेट कनेक्शन पे प्रॉब्लम रहते हैं, ठीक है। तो आप दोस्तों यहाँ पर मीटिंग को स्टार्ट करते हैं, मीटिंग स्टार्ट यहाँ पर दोस्तों करते करते नेटवर्क के वजह से मीटिंग स्टार्ट नहीं हो पाते और दोस्तों आप यहाँ पर फोर्सफुली जो है मीटिंग को बैक कर देते हैं, ठीक है। बैक करके दोस्तों आप दोबारा से उसको जाके रीस्टार्ट करते हैं मीटिंग को, ठीक है। तो तभी दोस्तों आपको इस तरह का एरर आते हैं। तो आप दोस्तों इसको फिक्स करने के लिए सिंपली जो है एन अदर मीटिंग कर देना है, ठीक है। तो एन अदर मीटिंग करने के साथ ही साथ दोस्तों आपका जो प्रॉब्लम है वो यहीं पर फिक्स हो जाएगा। लेकिन दोस्तों यदि ये प्रॉब्लम जो है आपके डिवाइस से नहीं जाते और आपको प्रॉब्लम आते रहते तो आपको दोस्तों एक बार जो है जाके ऐप को अपडेट कर लेना है, ठीक है। यदि ऐप अपडेट है तो दोस्तों अपडेट आपको नहीं करना होगा, प्ले स्टोर पर जाके अपडेट आप कर लीजिए यदि अपडेट मांग रहा है। उसके बाद दोस्तों आपको डायरेक्टली जाना होगा सेटिंग पर, ठीक है। सेटिंग पर जाके दोस्तों ऐप पर जाइए, तो यहाँ पर दोस्तों ऐप पर क्लिक करना है, उसके बाद मैनेज ऐप पर, ठीक है। मैनेज ऐप, इंस्टॉल ऐप या तो फिर ऐप मैनेजमेंट करके आपको ऑप्शन मिल जाएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको स्क्रॉल डाउन करके जो है नीचे जाना है जूम एप्लीकेशन पर। यहाँ पर जाने के बाद दोस्तों आप जो है इसको कर दीजिए फोर्स स्टॉप। साथ ही साथ दोस्तों आपको क्लियर ऑल डेटा कर देना है, ठीक है। तो क्लियर ऑल डेटा करने के बाद जाके दोस्तों आपका जो प्रॉब्लम है वो फिक्स हो जाएगा। लेकिन दोस्तों क्लियर ऑल डेटा करने के बाद आप ऐप परमिशन वगैरह को अलाउ कर दीजिएगा, ठीक है। ये करने के बाद दोस्तों आप मोबाइल को रिस्टार्ट कीजिए। रिस्टार्ट करने के बाद दोस्तों जाके चेक कीजिए, आपका प्रॉब्लम डेफिनेटली फिक्स हो जाएगा। तो इन सॉल्यूशन की मदद से दोस्तों आपको ये प्रॉब्लम दोबारा से नहीं आएगा, ठीक है। तो इसका दोस्तों मतलब मैंने आपको समझा दिया है, सॉल्यूशन मैंने आपको समझा दिया है। तो आप दोस्तों सिंपली पूरा प्रोसेस को फॉलो कीजिए, प्रॉब्लम आपके डिवाइस से चला जाएगा। तो उम्मीद करते हैं आपको जो है वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.